मिले मेरे गरवालों को मेरी जान एक दिन इतना दूर चले जाएंगे ना उल्लाइन आएंगे ना नजर आएंगे और अगर आदी गए नजर तो नजरे जुपा कर चले जाएंगे लगिये चोट दिल पर दिखा नहीं सकते भूलना भी चाहता हूँ, भूला नहीं सकते मुहबत का अंजाम यही तो होता है जिसके लिए हम तरसते हैं, उसे पान नहीं सकते तुमसे मुहबत थी, है, और हमेशा रहेगी ये मिलना ना मिलना तो नसीब की बात है मैंने दिल से कहा कि उसे हर वक्त याद मत किया कर दिल ने कहा कि वो तो तेरी हर सांस में है तु सांस ही मत लिया कर तो ये दुलाईने तुम्हारे लिए अगर फुरसत में याद करना हो तो मत किया करो मैं अकेला जरूर हूँ, लेकिन फाल तू नहीं हर चीज पाँच मिनट में भूलने वाला लड़का मैं आज उसे सालों से नहीं भूला पा रहा आपके पास कोई दिल टूते पर शायरी है तू पास रहके भी दूर थी तू दूर रहके भी दूर है उसे प्यार ना करना चाहूं फिर भी दिलिये मजबूर है सब कहते हैं कि वो तेरी नहीं रही अब तू मुवन कर जा पर एक तरफा प्यार करने का भी को एक दूरूर है अब तो वो भी हमें रुलाने लगे हैं जो कभी कहते थे रोते तुम हो और तकलीफ मुझे होती है आखरी बार मिल सको तू मिल लेना कुछ कह सको तो कह देना मुझे नहीं जिय जाएगा तुम से बिछड़ कर तुम जी सको तुजी लेना दोनों नाकाम रहे इस इश्क के सफर में वो मुझे चाहना सका मैं उसे बुलाना सका यही फरक तो है तुम में और हम में मैंने तुमारे लिए सब को इग्नोर कर दिया और तुमने सब के लिए मुझे ही इग्नोर कर दिया हाए जिन्दगी यह चाहती है कि मैं खुदकुशी करना और मैं यह चाहता हूँ कि कोई हाथसा हो जाए मेरे दोस्त सिर्फ एक गलती की देर है फिर लोग भूल जाएंगे कि आप कितने एच्छे थे तुम तो डड़ते थे ना मुझे खोने से बताओ तुमारा वो डर किसने दूर किया दिन नहीं कर रहा जीने को कोई सहर ही दे पीने को आख ऐसी लगे फिर आख न खुले है है फोड़ा तो चैन मिले सीने को सब नसा कर लिया फिर भी उसकी यादे देरा पीचा नहीं छोड़ती चुप चाप स्टेटिस देखने वालो डपनाने तो आओगे न मुझे मालूम है कि वो मेरा कभी नहीं होगा बस चोख है उसकी खातिर बरबाद होने का छोड़ जाएगी एक ना एक दिन ये जिन्दगी भी फिर तुम ने छोड़ कर कोई कमाल नहीं किया हम तो तेरी हर खुआश पूरी होने की दुआ कर बैठे थे हमें क्या पता था हमें बूल जाना ही तेरी हुआश है और जिसको भी खबर मिली उसने यही कहा क्यूंकि तुमने महबत तुम तो बहुत समझदार थे फिकर करना छोड़ दिया अब उसने मेरी अब वो किसी और का ख्याल रखती है जो कभी कहते थे तो मेरे सब को सो दिल भर गया है उनकाम से अब हमारी बाते उनको बकवास लगती है खुद का भी हाल देखने की फुरसत नहीं है मुझे और वो दुसरे से बात करने के लिजाम लगा रहे एक ही दो पसंद है मेरी उसे भी कोई और पसंद है मुझे नहीं चाहिए किसी से जवरदस्ती वाला साथ अगर मैं हाथ पकरूँ तो पकर उसकी भी होनी चाहिए मैंने सुना है एक तरपा महबत बहुत रुला दिया और मैं घर का लाडला हूँ मुझे रोने का सौक नहीं अम्मी को लगता है मुझे उनकी कोई परवा नहीं अब उन्हें कौन बताए कि मैं जिन्दे की उनी के लिए चीरा हूँ और मेरा सफर खतम हूँ